अस्सलाम वालेकुम students, welcome to business finance decisions session number three. तो इस सेशन का हम एजेंडा देखते हैं सबसे पहले कि क्या है। एजेंडा एजेंडा कुछ इस तरह से है, link between investing and financing decisions. देखिए, पिछले सेशन में हमने ये आइडेंटिफाई किया कि investing decisions क्या है और financing decisions क्या है, और मैंने आपको एक बात बताई कि यार इस सब्जेक्ट में होगा ये कि सारी चीज़ें आपको साथ-साथ लेकर चलनी है। आप आइसोलेशन में चीज़ें डिस्कस नहीं कर सकते, आप आइसोलेशन में चीज़ें नहीं पढ़ सकते, आपके पास पेपर्स आइसोलेशन में नहीं आते। तो बात सारी ये कि हमें investing decisions and financing decisions, इन दोनों के बीच में क्या ताल्लुक़ है, ज़ाहिर है बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं है, लेकिन एक ब्रीफ सा हमें ताल्लुक़ जो है वो अभी ही कायम करना होगा, मालूम करना होगा, पता करना होगा, ताकि जब हम आगे की चीज़ें पढ़ रहे हों तो हमारे दिमाग में एक, एक आप कह लो कि बैकग्राउंड पर यह बात मालूम हो कि इन दोनों के बीच में क्या ताल्लुक़ होता है। ये बात आपने याद रखनी है, ये बात आपने याद रखनी है कि बहुत सारी बार ऐसा होगा कि हम investing decision पढ़ रहे होंगे और बीच में कोई financing decision की बात आ रही होगी छोटी मोटी, तो मैं आप लोगों के साथ डिस्कस कर लूँगा। और बहुत सारी बार आप financing decision पढ़ रहे होगे और investing decision की बात आ रही होगी तो मैं आप लोगों से डिस्कस कर लूँगा। अच्छा, अब ये दो चीज़ें हैं क्या और कैसे इनका ताल्लुक है, ये आज का हमारा एजेंडा है इस छोटी सी वीडियो का। देखें, जब हम किसी कंपनी की बात करते हैं ना, तो company is an artificial person, company is an artificial person. Company कोई, कोई खुद एक, एक चीज़ नहीं है, ये लोग ही होते हैं जिनसे वो कंपनी बनती है। और इस कंपनी में दो बातें होती हैं जिससे वो कंपनी चलती है, रिटर्न्स या प्रॉफिट्स कमाती है। वो दो बातें क्या होती हैं कि भाई कंपनी सबसे पहले लोगों से पैसा लेती है, ठीक है ना, लोगों से पैसा लेती है। क्यों? बिजनेस करने के लिए पैसा चाहिए, बिज़नेस करने के लिए आपको फंड्स की ज़रूरत है, बिज़नेस करने के लिए आपको कैपिटल की ज़रूरत है, बिज़नेस करने के लिए आपको फाइनेंस की ज़रूरत है। और फिर कंपनी उन फंड से बिज़नेस करती है, मुख्तलिफ़ प्रोजेक्ट्स करती है, मुख्तलिफ़ काम करती है, मुख्तलिफ़ काम कर कर और नतीजतन कुछ कमा कर देती है अपने शेयर होल्डर्स को, अपने इन्वेस्टर्स को, अपने डेट होल्डर्स को in different forms. Debt holder जो है वो इंटरेस्ट लेकर जाते हैं और शेयर होल्डर जो है वो डिविडेंड लेकर जाते हैं और कैपिटल एप्रिसिएशन लेकर जाते हैं, and so on so forth.
तो यहाँ पर जो बंदा फाइनेंशियल मैनेजर बैठा हुआ है जिसकी हम बात कर रहे हैं, उसने क्या करना होता है, उसने फाइनेंस लेनी है, उसको इस्तेमाल कर कर रिटर्न्स जनरेट कर कर देना है। अब मैंने आप लोगों के सामने कुछ फाइनेंसिंग और कुछ इन्वेस्टिंग की वैल्यूज़ रखी हैं ताकि ये लिंक बना सकूं कि इन दोनों के बीच में ताल्लुक़ क्या है और इस बंदे ने अपने decisions कैसे लेना है। एक सिंपल सा फाइनेंसिंग या investing decision कैसे लेना। देखिए, ये जो मैनेजर साहब थे, इन मैनेजर साहब ने कुछ फंड्स रेस किए, कुछ फंड्स रेस किए, यानी कि कुछ पैसे रेस किए, कुछ पैसे जो है वो लोगों से लिए। कुछ इक्विटी है और कुछ डेट है। इक्विटी का मतलब शेयर होल्डर्स हैं, यानी कि उन्होंने जो शेयर होल्डर्स ने जो इन्वेस्टमेंट करी कंपनी में या पैसा लगाया, ठीक है, और कुछ डेट होल्डर्स हैं। अच्छा, हम इसकी भी किसी ख़ास डिटेल में नहीं जाएंगे कि ये इक्विटी की 500 की वैल्यू कैसे आए और 10% कैसे आया, फिल वक्त हम नहीं जाएंगे। बाद में हमें ये भी पढ़ना होगा कि ये 10% कैसे आया, 9% कैसे आया, 500 कैसे आया, 300 कैसे आया। लेकिन फिल वक्त आप कह लो कि इस फाइनेंशियल मैनेजर ने क्या किया है भाई, इन साहब ने जो है वो 500 रुपये इक्विटी होल्डर से लिए हैं और ये इक्विटी होल्डर्स इनको कहते हैं कि हमें तुम साल का 10% कमा कर दोगे, हम रिक्वायर करते हैं इतना रिटर्न, यानी कि हमें तुम साल का 50 रुपया 500 रुपये हमारे कमा कर दोगे, इस शर्त पर हमने तुम्हारी कंपनी में इन्वेस्ट किया है, ये मेरा रिक्वायर्ड रिटर्न है, मैं चाहता हूँ कि मैं इतना कमाऊँ, अगर मैं तुम्हारे पास 500 लगाऊँ, वरना मैं तुम्हारी कंपनी के शेयर्स बेच दूँगा। इसकी बहुत सारी कहानियाँ और डिटेल में भी जाएंगे, लेकिन ऊपर ऊपर से मोटी मोटी बात कि भाई 500 रुपये दिए आपको, आप हमें साल का 10% कमा कर दो, ये हमारी तवक्का है, ये हमारा रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न है, ये हम चाहते हैं, हमारा डिज़ायर्ड रेट ऑफ रिटर्न है। बहुत सारे वर्ड्स पेपर में इसके लिए यूज़ होता है। और जिन्होंने उधार दिया उन्होंने 300 रुपये लगाया और उनको मैंने बोला हुआ है भाई मैं आपको 9% का रिटर्न दूंगा, तो 9 9 18 18 और 9 27, यानी कि मुझे, मुझे साल के 77 रुपीज़ कमा कर देने हैं। अब ये बात अलग है सर ये डेट होल्डर से ही पैसे ले लेता फाइनेंशियल मैनेजर, इक्विटी होल्डर से क्यों लिया है, उनको तो 10% रिटर्न देना है। ऐसा नहीं है, इतना सिंपल, इतनी सिंपल सी बात नहीं होती है कि जो सस्ता है वही ले लो। जब डेट की क्वांटिटी इंक्रीज़ होती है तो इक्विटी होल्डर्स की भी शराइत बढ़ जाती हैं और बहुत सारे मुख्तलिफ मामलात और मसले मसाइल हैं जो हमने डिस्कस नहीं किए हैं। तो बहरहाल अभी सिंपल सी सिचुएशन है कि 500 रुपये कुछ लोगों से लिए जिनको 10% के हिसाब से सालाना रिटर्न देना है और 300 रुपये कुछ लोगों से लिए जिनको 9% के हिसाब से सालाना रिटर्न देना है, यानी कि साल पर 70 रुपये सेवेंटी सेवन रुपीज़ मुझे कमा कर देने हैं। अच्छा, मैं ऐसा भी कर सकता हूँ, साल के 77 है, 800 रुपये की इन्वेस्टमेंट पर, तो एक एवरेज रेट क्या कमा कर देना, एक एवरेज रेट जो है वो मुझे 77 डिवाइडेड बाय 800 इंटू 100, ये 9.625% बनता।
ठीक है, इसकी भी डिटेल में जाएंगे। ये है क्या, हमने क्या किया कि टोटल सतहत्तर रुपये देना है आठ सौ रुपये के इन्वेस्टर्स को, तो nine point six two five percent देना टोटल इन्वेस्टमेंट पर, टोटल पैसों पर। अब जनाब ये फाइनेंशियल मैनेजर पैसे तो ले आए, फाइनेंसिंग हो गई, अब ये इन्वेस्ट कहाँ करें? इनके सामने दो प्रोजेक्ट्स हैं, दो ऑप्शंस हैं, दो बातें हैं, दो चीज़ें हैं, दो प्रोजेक्ट्स हैं जो ये देख रहे हैं, जो इनकी नज़र में है, जो इनको मिले हैं, जो कि इनको किसी ने बताया है कि तुम यहाँ पे पैसा लगाओ या तुम यहाँ पर पैसा लगाओ, जो इन्होंने ढूंढने हैं। और दो प्रोजेक्ट्स क्या हैं? एक प्रोजेक्ट है प्रोजेक्ट ए। प्रोजेक्ट ए कोई ऐसा प्रोजेक्ट है जिसमें अगर मैं आठ सौ रुपये लगाऊंगा तो मैं नौ परसेंट कमाऊंगा। तो अगर मैं आठ सौ रुपये लगाऊंगा और नौ परसेंट कमाऊंगा तो इसका मतलब ये हो गया कि मैं आठ सौ पे कितना कमाऊंगा, सेवेंटी टू। दूसरा प्रोजेक्ट ये है कि तुम आठ सौ रुपये लगाओ और दस परसेंट कमाओ, और आठ सौ पर अगर तुम दस परसेंट कमाते हो तो तुम कमाओगे अस्सी रुपये। तो बात सारी ये है कि इन जनाब ने, इन जनाब ने, इन फाइनेंशियल मैनेजर ने ये डिसीजन लेना होगा कि क्या हम ए में इन्वेस्ट करें या बी में इन्वेस्ट करें। हमारे पास जो आठ सौ रुपये हैं उसकी इन्वेस्टमेंट कहाँ होनी चाहिए, क्या ए में इन्वेस्टमेंट होनी चाहिए क्या बी में इन्वेस्टमेंट होनी चाहिए। अब आप फैसला कैसे लेंगे? देखिए फ़ैसला ऐसे लिया जा सकता है कि यार मैंने जो आठ सौ रुपये रेस किए उस पर मुझे सतहत्तर रुपये रिटर्न देना है, तो इसका मतलब ए में तो मैं इन्वेस्ट नहीं करूँगा। क्यों? क्योंकि ए सेवेंटी टू रुपीज़ का रिटर्न देता है। बी में इन्वेस्ट करूँगा, क्यों बी में इन्वेस्ट करूँगा? क्योंकि बी सेवेंटी सेवन से ज़्यादा यानी कि एटी रुपीज़ का रिटर्न देता है। तो जो रिक्वायर्ड है उससे ज़्यादा मिल रहा है, सतहत्तर पर वो लोग खुश थे और मैं उनको अस्सी बना कर दे रहा हूँ उनके आठ सौ के सालाना, तो इसका मतलब मुझे प्रोजेक्ट बी को प्रेफर करना चाहिए, सेलेक्ट करना चाहिए। ए और बी में से बी जो है वो ज़्यादा बेहतर है। एक ये तरीका है सोचने का कि आप एब्सोल्यूट टर्म्स पर जो आपने कैलकुलेशन करी है वैल्यू की, यानी कि सेवेंटी सेवन जो है ना, इसका कंपैरिजन कर लो। दूसरा तरीका क्या है सर? दूसरा तरीका ये है कि देखो तुम्हें आठ सौ पे सतहत्तर यानी कि nine point six two five percent कमा कर देना था, तो एक जगह से नौ परसेंट मिल रहा है, एक जगह से दस परसेंट मिल रहा है, तुम दस परसेंट वाली जगह पर इन्वेस्ट करो, यानी कि जो तुम्हारा रिक्वायर्ड रेट है अगर उससे ज़्यादा, रिक्वायर्ड रेट है अगर उससे ज़्यादा, रिक्वायर्ड रेट से ज़्यादा तुम्हें कहीं पर मिल रहा है वहाँ पर इन्वेस्ट करो। अच्छा, अब इसमें मुख्तलिफ क्वेश्चंस आपके दिमाग में आ सकते हैं, सर प्रोजेक्ट सी भी होता जो आठ सौ रुपये मांगता और ग्यारह परसेंट कमाता, कॉमन सेंस क्या कहता है, वहाँ इन्वेस्ट करते हैं। सर अगर प्रोजेक्ट बी में चार सौ रुपये लग रहे होते और चार सौ बच रहे होते तो क्या करते? ये सारे सवालात आहिस्ता आहिस्ता आपके आंसर किए जाएंगे। आपका दिमाग अभी डेवलप करा जा रहा है what is financial management, what is business financial decisions. ठीक है, ये, ये केसेस भी आ सकते हैं क्या आठ सौ में से चार सौ रुपये इन्वेस्ट हो रहे हैं, चार सौ रुपये पड़े हुए हैं, ठीक है, and so on so forth. बहुत सारे इफ़ इफ़ वाले क्वेश्चंस बहुत सारे हो सकते हैं कि अगर ये होता, अगर ये होता, अगर ऐसा हो जाए तो क्या होगा, अगर वैसा हो जाए तो क्या होगा। I know, मुझे भी मालूम है, इसीलिए ये फाइनेंशियल मैनेजमेंट की दुनिया जो है वो छोटी दुनिया नहीं है, बहुत बड़ी दुनिया है। ये तो मैंने सिर्फ आपको समझाने के लिए कि फाइनेंसिंग और investing decisions के, के बीच में क्या ताल्लुक हो सकता है, क्या लिंक हो सकता है, क्या ताल्लुक है, क्या इन दोनों, ये दोनों किस तरह से जुड़े हुए हैं, ये बात बताइए। किस तरह से ये दोनों जुड़े हुए हैं, ये बात बताइए। आइडियली ऐसा नहीं होता कि आपके पास आठ सौ रुपये और आठ सौ रुपये ही चाहिए, है ना। आइडियली ऐसा भी नहीं होता कि इतना सामने सामने लिखा हुआ हो कि भाई इधर इतना इन्वेस्ट करोगे इतना मिलेगा, इतना इन्वेस्ट करोगे इतना मिलेगा, और तुम बोलो भाई इतना चाहिए, कंपेयर कर लो। नहीं, इतना आसान थोड़ी होगा। लेकिन हम तो अभी अपना एक मिजाज बना रहे हैं, हम अपना एक ताल्लुक बना रहे हैं फाइनेंशियल मैनेजमेंट के साथ। हम मुख्तलिफ़ चीज़ों चीज़ों के बीच में लिंकेज देख रहे हैं शुरू किए कुछ सेशंस में कि एक दूसरे के साथ आखिर ताल्लुक क्या है। तो जैसे कि मैंने अर्ज़ किया पिछले सेशंस में कि investing and financing decisions go hand in hand, दोनों को आपने जो है वो साथ साथ पढ़ना होगा, देखना होगा, समझना होगा और अपने दिमाग को खुला रखना होगा। और कभी कभार ऐसा होगा कि कुछ बातें जो है वो आपने शायद बाद में पढ़नी हो और वो भी पूछी जा रही हो, तो उस पर आपने थोड़ा सा अलर्ट रहना होगा। ठीक है, तो I hope कि इस सेशन का एजेंडा भी पूरा होता है और आप लोगों को बात समझ में आई होगी। आप लोगों के फीडबैक का मुझे ज़रूर इंतज़ार रहेगा। आप लोगों ने मुझे फ़ीडबैक ज़रूर प्रोवाइड करना है, लाज़मी तौर पर प्रोवाइड करना है। मेरे व्हाट्सएप नंबर पर आपने मुझे फ़ीडबैक प्रोवाइड करना है और मुझे आपने बताना है कि इस कोर्स में क्या बेहतरी हो सकती है। ठीक है जी, तो अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।